आपको हमारे चल में दोस्तो आज का टाइम है टेकनोलोजी का और सभी लोग टेकनोलोजी को यूज कर रहे हैं चाहे वो आम लोगों चाहे वो हैकर्स हो चाहे वो कोई भी हो सभी लोग टेकनोलोजी को यूज कर रहे हैं तो दोस्तो आज की वीडियो हम टेकनोलोजी के उपर ही बताने वाले हैं और इसके अंदर हम एक ऐसी मिस्टेक एक ऐसी common गलती के बारे में आपको बताएंगे जो हम सभी लोग करते हैं अपने computer पर अपने laptop पर या अपने mobile पर दोस्तों हम internet का बहुत जादा यूज़ करने लगे हैं और हर चीज में आप internet का ही यूज़ होता है चाहे वह अपने जनरल कोई चीज अगर हम कर रहे हैं या अपनी परसनल कुछ चीज कर रहे हैं चाहे वह पेमेंट रिलेटेट चीज हो चाहे वह अपने परसनल डॉक्यमेंट से रिलेटेट चीज हो दोस्तों हम सभी लोग एक ऐसी common mistakes या गलती कर देते हैं जो हम चाहते हुए भी नहीं करना चाहते हैं लेकिन हमसे अंजाने में हो जाती है और वो हमें आगे चलकर बहुत भारी पड़ सकती है तो यहां मैं आपको बताऊंगा कि वह कौनसी एक बहुत ना पड़ता है वो है हमारा password पासवर्ड एक तरह की चाबी होती है चाहे वो हमारा कोई भी account हो कोई भी हमारी ID हो या XYZ जो भी हम इंटरनेट पर यूज करते हैं हमारा एक पासवर्ड जो है उसको स्टोर कर देते हैं या सेव कर देते हैं आपने ध्यानते होगा कि कभी भी हम गूगल चलाते हैं या कुछ भी अपनी ID परसनल ID कुछ खोलते हैं तो उसके अंदर पहले एक option आता है कि क्या आप अपने पासवर्ड को सेव करके रखना चाहते हैं तो जादतर लोग उसको जल्दबाजी में yes कर देते हैं यानि कि allow कर देते हैं जबकि वो हमें नहीं करना चाहिए दोस्तों इससे परेशानी परिशानी बाली बात क्या होती है? परिशानी बाली बात यह होती है, हमारे फोन के अंदर जो cookies एक तरह की जासूसी करने वाली यह चोटी सी फाइल होती है, जो third party apps या third party site के तरू हमारे फोन के अंदर store हो जाती है, और जब भी हम इस तरह के password store कर देते हैं या use करते हैं तो वो cookies हमारे password related या हमारे personal जो ये data होता है इसको बाहर बेज देती है या भार इसको publish कर देती है तो हमें कभी भी अपना password जो है वो save करके नहीं रखना चाहिए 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 वो google में save करे हो चाहिए कोई भी हम ये से login करके आना चाहिए और साथ ही साथ इसका password इन अपना जो भी password हम use कर रहे है उनको time to time हमेशा change करते रहना चाहिए और दूसरी जो इसके अंदर महत्वपूर्ण बात है वो ये कि अपने phone के अंदर से cookies को लगातार आपको delete करना चाहिए हर हफते आप नियम बना लीज लेकिन अपने phone के अंदर से cookies को आप लगातार डिलेट कीजिए दोस्ते common गलती है कि अपने password को हम लोग सभी store करने लगे हैं ताकि हम लोग जल्दबाजीब में काम कर सकें तो अपने password को आप कभी भी चाहिए computer laptop PC कुछ भी हो इनके अंदर कभी भी save मत कीजिए यही एक common mistake क दोस्तों परिवार के साथ शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए आपकी स्क्रीं की ओपर सब्सक्राइब के लाल निशान के पर टच करके ताकि आपको मारी बनाए हुई नए नए वीडियो लगातार मिलती रहें यह ब्ल्कुल फ्री होता है आप इसे जासे जादा फायदा उठा सकते हैं तो अभी कली इतना ही धन्यवाद